नमस्कार दोस्तों, दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगा कि अगर आपके पास कोई image file है, photo file है, उसको आप animation में कैसे convert कर सकते हो, जैसे कि demo के तोर पर मैं आपको यहाँ पे एक दिखाना चाऊंगा, यहाँ पे मेरे पास कोई यह file है ठीक है, इस वाला जो image है मैं इसका आपको animation करके दिखाऊंगा, मतलब ए animation जो होगा वो आपको चलते हुए दिखेगा, dance करते हुए दिखेगा, या फिर और जो भी जितने भी हम animation के through कर सकते हैं, वो सब मैं आपको यहाँ पे करके दिखाने वाला हूँ, और इसके लिए हम कोई भी app इस्तिमाल नही करने के लिए, वो जो image है, आपके पास JPG फाइल में होनी चाहिए, यह image जो है मेरी JPG फाइल में है, आपको क्या करना है, Chrome ब्राउजर को खोल लेना है, और Chrome ब्राउजर पे आपको इस प्रकार से सर्च करना है, animated drawing, इस प्रकार से आप सर्च करोगे ना दोस्तों, तो आपक पर get started पर click करूँगा, और जैसे get started पर click करूँगा ना दोस्तों, यहाँ पर upload image इस प्रकार से यह आपको यहाँ पर कहेगा, अब आपको यहाँ से दोस्तों एक image फाइल जो है, इसको मैं यहाँ से ले ले लेता हूँ, उसके बाद मैं done पर click करूँगा, यहाँ पर हमारी image आ चुके हैं, हमें यहाँ पे next पे click कर लेना है, अब जैसे next पे click करेगा ना, तो यह यहाँ पे इसने क्या किया, थोड़ा सा scan कर लिया, हमें एगरी करना है इनके terms and condition को, आपको यहाँ पे image को थोड़ा सा बड़ा कर लेना है, या फिर आपके हिसाब से, जो भी image है, इसको आ जैसे कि मालें जी यहाँ से मैं ऊपर भी ले सकता हूँ, कुछ यहाँ से, इस जो एंगल से ना दोस्तों, इसी के माध्यम से यहाँ पे animation होने बार है, फिर से हम next पे click करेंगे, your animation should be ready सुनी इस प्रकास से यहाँ पे दिखा रहा है, आपको जो भी दिखें, यहाँ यहाँ इस प्रकास से आ चुका है, हम नीचे स्क्रोल करेंगे तो यहाँ पे बहुत सारे animation जो है, वो आपको मिलने वाले है, तो देखिए मैं यहाँ पे इस वाले animation पे click कर लेता हूँ, अब दोस्तों यहाँ पे इस प्रकास से यहाँ पे हाथ कर रहा है, अब यहाँ से हम और भी homepage पे click कर लेता हूँ, कुछ error यहाँ पे आ चुका है, मैं upload photo पे फिर से click करके फिर से upload photo कर लेता हूँ, और यहाँ पे next करूँगा, फिर से यह क्या करेगा, फिर से scan करेगा, आपको agri पे click कर लेना है, कुछ इस प्रकार से यहाँ पे इसको image को बढ़ा कर लेगा, next पे click करन है और हमारा दोस्तों यहां पर काम बनने वाला है । ठिक करूंक स HEY एक email भी कर सकते हो, Gmail पे मैं इसका एक link ले लूँगा, ठीके, मेरा यहाँ पे animation का कुछ इस प्रकार से आ जाएगा मैं यहाँ से, मेरा email ID जो है दोस्तों, यहाँ से ले लेता हूँ, और मैं send पे click कर लूँगा, ओके, अब मैं यहाँ से, कहाँ से इसको डाउनलोड कर सकता हूँ, तो मैं यहाँ पे जो email होता है, हमारा email से मैं इसको डाउनलोड कर सकता हूँ, ठीके, मेरा यहाँ पे send पे होगा, ठीके, मैं email जो है दोस्तों, यहाँ पे ले ले लेता हूँ, मैं आपको file manager में भी जाकर यहाँ पे वीडियो में आपको यह download की हुई file यहाँ पे देखने वाली है ठीक है इस प्रकार से हमारी file दोस्तो download हो जाएगे तो दोस्तो इस प्रकार से किसी भी image file को दोस्तो आप animation में convert कर सकते हो उसको download कर सकते हैं और आपने वीडियो में अपने creative video में इसका इस्तेमाल कर सकते हैं दोस्तो इस प्रकार के और technical के tricks देखने के लिए चैनल को अभी subscribe कीजिए इस वीडियो को like और share कर दीजिए दोस्तो मिलते हैं एक नए वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार